ये मंदीर मात्र एक देव मंदीर नहीं है ये भारत की द्रश्टी का भारत के दर्शन का भारत के दिख दर्शन का मंदीर है ये राम के रूप में राष्ट चेतना का मंदीर है राम भारत की आस्ता है राम भारत का आधार है राम भारत का विचार है राम भारत का विधान है राम भारत की चेतना है, राम भारत का चिंतन है, राम भारत की प्रतिष्टा है, राम भारत का प्रताब है, राम प्रभाव है, राम नेती भी है, राम नीती भी है, राम नित्यता भी है राम निरंतरता भी है राम विबु है विशद है राम व्यापक है विश्व है विश्वात्मा है और इसलिए जब राम की प्रतिष्ठा होती है उसका प्रभाव वर्षों या सताब्योता की नहीं होता है उसका प्रभाव हजारों वर्षों के लिए होता है महर्छी वालमिकी ने कहा है राज्यम दस सहस्त्राणी प्राप्य वर्शाणी रागबह राम दस हजार वर्षों के लिए राज्य पर पतिष्ठित हुए यानी हजारो वर्षों के लिए राम राज्य स्थापीत हुआ जब त्रेता में राम आए थे, तब हजारों वर्षों के लिए राम राज्य की स्थापना हुई थे हजारों वर्षों तक राम विश्व पत्रदर्शन करते रहे थे और इसलिए मेरे प्यारे देशवाचियों, आजयो द्यभूमी, हम सभी से प्रतेग राम भक्त से प्रतेग भार्तिय से कुछ सवाल कर रही है स्री राम का भव मंदिर तो बन गया अब आगे क्या सद्यों का इंतिजार तो खत्म हो गया अब आगे क्या आज के इस अवसर पर जो दैव जो दैव या आत्माए हमें आशिरवाद देने के लिए उपस्तित हुई हैं हमें देख रही हैं उन्हें क्या हम ऐसे ही विदा करेंगे नहीं कदापी नहीं आज मैं पूरे पवित्र मन से महसूस कर रहा हूं कि काल चक्र बदल रहा है यह सुकत संयोग है कि हमारी पीडी को एक काल जईपत के सिल्पकार के रुप में चुना गया है हजार वर्स बात की पीडी राष्ट निर्मान के हमारे आज की कारियों को याद करेगी इसलिए मैं कहता हूं यही समय है सही समय है हमें आज से इस पवित्र समय से अगले एक हजार साल के भारत की नीव रखनी है मंदिय निर्मान से आगे बढ़कर अब हमें सभी देशवासी यहीं इस पल से समर्थ, सक्षम, भव्य, दिव्य, भारत के निर्मान की सोगंद लेते हैं राम के विचार मानस के साथ ही जन मानस में भी हो यही राष्टन निर्मान की सीड़ी है साथियों आज के यूग की मांग है कि हमें अपने अंतर करण को विस्तार देना होगा हमारी चेतना का विस्तार देव से देश तक, राम से राष्ट तक होना चाहिए हनुमान जी की भक्ती, हनुमान जी की सेवा, हनुमान जी का समर्पन ये ऐसे गुण हैं जीने हमें बहार नहीं खोजना पड़ता प्रतेग भारतिय में भक्ती, सेवा और समर्पन के भाव समर्थ, सक्षम, भव्य, दिव्य, भारत का आधार मनेंगे और यहीं तो है देव से देश और राम से राष्ट की चेतना का विस्तार दूर सुदूर जंगल में, कुटिया में, जीवन गुजारने वाली, मेरी आधिवासी मा, शबरी, शबरी का ध्यान आते ही, अप्रतेम विश्वाज जागरुद होता है मा सबरी तो कब से कहती थी राम आएंगे प्रतेग भारतिय में जन्मा यही विश्वास, समर्थ, सक्षम, भग्य भारत का आधार मनेगा और यही तो है, देव से देश, और राम से रास्त की चेतना का विस्तार हम सब जानते हैं कि निशाद राज की मित्रता सभी बंदनों से परे है निशाद राज का राम के प्रति संमोहन प्रभु राम का निशाद राज के लिए अपनापन कितना मौलिक है सब अपने हैं सभी समान है प्रतेग भारत्य में अपनत्व की बंदूत्व की ये भावना समर्थ सक्षम भव्य दिव्य भारत का आधार बनेगी और यहीं तो है देव से देश और राम से राष्ट की चीतना का विस्तार साथियों आध देश में निराशा के लिए रत्ती भर भी स्थान नहीं है मैं तो बहुत सामान्य हूं मैं तो बहुत छोटा हूं अगर कोई यह सोचता है तो उसे गिलहरी के योगदान को याद करना चाहिए कर दो बहुत सामान को यह सोचता है तो बहुत बहुत प्रभाद करना चाहिए